आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार अप राधों के विश्ले सड़ के लिए बढ़ाए AI का एस्तमाल चिंतन शिविर में MHA के वरिष्ट अधिकारियों से बोले आमेश्या मुकुल रॉय डिली पहुचे मीडिया से बोले बीचेपी बिधाय खुशा और नड़ा से मिलने आया हूँ सोमवार को बेटे ने दर्च कराई थी मिसिंग रिपोर्ट कार्टी चितम रम्रे की ग्यारा दसमनो शून ने चार करोड रुपए की संपत्ती जब्त मनी लॉडन बामने में एडी का एक्शन राश्टी पार्टी का दर्जागावाने के बाद मम्ता ने अमिर्शा से मांगी थी मदद सुवेंदू का चौकाने वाला दावा बाला कोर्ट ऑपरेशन ने बताई एयर फोर्ट की ताकत एयर चीफ मार्शल बोले नो वार नो पीस में भी इसका इस्तमाल प्रभावी नमस्कार मैं हूँ मैं यूरिस वास्ताव आप देख रहे हैं प्राइम टीवी वक्त हो गया है उत्तर प्रदेश की बड़ी ख़बरों का बेसिक और माध्मिक सिक्षा की अधक्षता में कारशाला का आयोजन हुआ उत्तर प्रदेश माध्मिक संस्कृत सिक्षा परिशद लखनाओ द्वारा नवीन सिक्षानी थी दो हजार बीस के साप एक्षपाठ करम का पुन निर्खषड करने हे तू कारशाला का आयोजन किया गया केंद्री संस्कृत विश्विद्याला गोंती नगर लखनाओ में कारशाला का आयोजन किया गया कारशाला में विशेशगों ने अपने विचार रखे कारशाला के प्रतिभाग्यों दोरा विचार व्यक्त करने के बाद अपर मुखसाचिव दीपक कुमार ने कहा कि संस्कृत माद्मिक विद्यालों की कख्षा छे में प्रवेस लेने वाले चात्रों के लिए तीन महिने का ब्रिज कोर्स रेडीनेस प्रोग्राम के रूप में तै कि जाने की अवशकता है विद्यालों में स्पोर्ट कख्षाओं क फतेपूर के चांदपूर ठाना शेत्र के कुलखेडा गाओं में तलाब में जम कर अवैद मिटी का खनन हो रहा है खनन माफियाओं के होसले इतने बुलंद हैं कि शेत्र में दिन हो या रात उनकी जैसे भी मशीन गरजती ही रहती है वहें जिम्मेदार अधिकारी मौन दि बतादी की चांदपूर ठाना शेत्र के विविन इस्थानों पर धड़ले से मिटी खनन का कारोबार चल रहा है शेत्र में दिन हो या रात मिटी खनन के ट्रेक्टर चलने शुरू हो जाती है जिसकी वज़ा से आसपास के रहने वाले लोगों को खास परशानियों का सामना क पड़ता है अग्यात कार्णों से भी सडाग लगने से कुशिनगर जिले के पडरोना तैसिल के बाजूपटी गाउं में दरजनों घर जल गए आगजनी की इस घटना से दो मासूमों सहित पैसट वर्सी बुजुर की जल कर मौत हो गई इसी घटना में आठ लोग मामूली रूप से जुलस गए जिनका इलाज जारी है घटना की सूचना पर जिला अधिकारी पुलिस सद्धिक्षक सहीत जिले के तमाम बड़े अधिकारी घटना इसतल पर पहुँचकर पीडित परिवारों के राहत और बचाओ कार्रे में जु इलान किया है पुलिस सद्धिक्षक आलोक प्रियदर्शी ने चोरी का खुलासा करते हैं उन्होंने बताया कि बिजली के तार और लोडर के साथ पांच चोरों को गिरफतार कर लिया गया है चोरों के पांसे 33 केवी लाइनी की ऐलूमूनियम तार के 10 अदद बंडल घटना में प्रियुक्त लोडर वाहन भी उनके पास से बरामत किया गया है वहीं बताया गया कि इन चोरों को सलोन थाना शेतर के अंतरगत दादू तीराहा मोड के पास से गिरफतार का न्याइक अभिरक्षा में भेज दिया गया है और बिजली विभाग के दो कांटेक्टर द्वारा पूरी घटना को अंजाम देने का खाखा तयार किया जाता है जिनकी तलास सलोन पुलिस द्वारा की जा रही है यह थाना सलोन छेतर में हमावा गाउं के पास 15 बटा 16 की रातरी में 33 के विजली के तार चुराने की काट करके चुराने की घटना की गई थी इस घटना में मुकदमा कायम करके पुलिस के द्वारा अनावरन के प्रयास किये गए और आज पुलिस को इसमें पाच बुक्तों को ग्रिफतार करके घटना का अनावरन करने में सफलता प्राप्त हुई है इन अभिक्त गणों के कबजे से दस बंडल तैंतिस के भी एक तार भी बरामद हुआ है साथ ही जो भी तार कटर है आरी और एक लोडर जिसमें तार भर के ले जा रहे थे और अन्य उपकरण के पास से बरामद हुए है चंदाली में चलती बस का पहिया निकलने से बस डिवाइडर से टकरा गई और बस में बैठे यातरी बाल बाल बच गए खचाखच सवारियों से भरी थी बस बनार से बिहार के सासा राम जा रही थी वहीं टकर से मौके पराफरा तफरी मच गई पूरा मामला सेद राजा थानशेतर के एनेच दो का बताया जा रहा है पूरी तरीके से बस बाल बाल सब लोग बच गया है राए बरेली में संदिग्द परिसितियों में सड़क के खिनारे युवा का शौँ मिलने से हड़कम मच गया मिर्तक के पेट के दोनों तरफ चोट के निशान मिले हैं बतादे की मामला महराज गंज कोटवाली शेतर के भधिया मजरे सलेथू गाउं के पास का है जहां सड़क के किनारे एक युवा का शौँ संदिग्द परिसितियों में युवा का शौँ पढ़ा मिला और मामले की जाच परताल में जुट गई सर क्या परिचा है आपको मैं डक्टर रनेल कुमार भागवाज मेडिकल अफसर से महराज निराप रही है कोई मामला है तो क्या है दस बजे एक गुरा टेट एक सोवाट है को लेंसे आया अभी उसका एक्स्टरनल देखा गया है तो उसकी पेट में इंजिरी दोनों साइड पसलियों के दोनों साइड इस्टैबोंड लग रहा है और ऐसे देखे तो पोस्टमार्टम तजे ले रहा कि क्या है लेकिन इस्टैबोंड पुलिस उताप्रदेश की खबरों में अभी के लिए इतना है देजुना की तमाम खबरों के लिए बने रही है प्रैम टीवी के साथ नमस्कार आप देख रहे हैं प्रैम टीवी सच साहस सरोकार